So now we will talk about the force on a current carrying wire due to magnetic field, ठीक है ना। अब एक मैग्नेटिक फील्ड की वजह से क्या करेंगे हम, force on a current carrying wire हम निकालने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तो आप देखिए कि एक चार्ज पार्टिकल जो था, चार्ज पार्टिकल, ये चार्ज पार्टिकल जब यहाँ दौड़ता था किसी एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड में, मान लीजिए यहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड है, मैग्नेटिक फील्ड, मैग्नेटिक फील्ड, ठीक है, ये चार्ज पार्टिकल इधर दौड़ रहा है तो उस पर फोर्स लगता था we cross B. ये मान लीजिए अंदर की तरफ B है तो we cross B इधर फोर्स लगेगा, और वो फोर्स कितना लगेगा बताइए, हमने बताया था क्या लगेगा वो, Q V vector cross B vector, ठीक है। अगर v और b क्या है, परपेंडिकुलर है, तो हम इसको मैग्नीट्यूड को लिख सकते हैं Q into V into B, ठीक है। अगर v b क्या है, परपेंडिकुलर है, जैसे कि इस पर्टिकुलर क्वेश्चन में, ठीक है। तो हमने एक चीज देखी कि कि एक जो मैग्नेटिक फोर्स में, सॉरी मैग्नेटिक फील्ड में हमने एक वायर रख दिया, क्या रख दिया, एक वायर। जब ये वायर हमने मैग्नेटिक फील्ड में रखा तो हुआ क्या, एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड में जब ये वायर हमने रखा तो हमने देखा कि इसमें करंट फ्लो हो रहा है। करंट फ्लो हो रहा है, इसका मतलब क्या है, इसमें चार्ज फ्लो हो रहे हैं, चार्ज फ्लो हो रहे हैं। मान लीजिए पॉजिट्रॉन इधर चल रहा है, ठीक है, हमने एक पॉजिट्रॉन को इधर चलाया क्योंकि हमने करंट इलेक्ट्रिसिटी में पढ़ा था कि चलते हमारे इलेक्ट्रॉन ही हैं, बट हम इजी बनाने के लिए ये मान लेते हैं कि एक E plus इधर in the direction of current move कर रहा है, बट रियलिटी में करंट कंस्टिट्यूट कौन करता है, इलेक्ट्रॉन्स, ठीक है। So that is important part. तो मान लीजिए इसमें क्या है, बेसिकली करंट क्यों आ रहा है, करंट इसलिए आ रहा है क्योंकि हमें पता है कि यहाँ पे कौन फ्लो कर रहा है, चार्जेस फ्लो कर रहे हैं। और जब चार्जेस फ्लो कर रहे हैं तो यार चार्जेस पे तो फोर्स भी लग रहा होगा। अगर मान लीजिए चार्जेस फ्लो कर रहे हैं इधर, ठीक है, ये मान लीजिए ये चार्ज है, ये चार्ज इधर फ्लो कर रहा है, और कितनी रफ्तार से करता है charge flow, current carrying wire में चार्ज फ्लो कितनी रफ्तार से करता है, वी डी की रफ्तार से, ड्रिफ्ट वेलोसिटी की रफ्तार से क्या है, आ, हम कह सकते हैं चार्ज पार्टिकल मूव करता है। आपको मैंने कराया था, प्रूव कराया था इसका करंट इलेक्ट्रिसिटी की शुरुआत में कि एक चार्ज पार्टिकल्स कैसे चलते हैं, सैनिकों की तरह चलते हैं, एक क्यू में चलते हैं, एक लाइन में चलते हैं, और वो कैसे चलते हैं, कितनी रफ्तार से चलते हैं, वी डी ड्रिफ्ट वेलोसिटी की रफ्तार से चलते हैं। मतलब एवरेज वेलोसिटी उनकी कितनी होती है, ड्रिफ्ट वेलोसिटी के इक्वल और वी डी के इक्वल। तो वी डी के इक्वल इधर वेलोसिटी है इसके पास, तो वी डी से इधर क्या है, ये जा रहा है। जब वी डी से इधर जा रहा है, अंदर क्या है, मैग्नेटिक फील्ड है, तो we cross B इधर इस पर फोर्स लगेगा ऊपर की तरफ।
इधर क्या लगेगा, एफ एम लगेगा, इस पर फोर्स लगेगा, और वो फोर्स कितना लगेगा, क्यू वी पी। क्यों? क्योंकि यहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड और वी के बीच में जो एंगल है वो नाइन्टी है। तो इस फोर्स का जो मैग्नीट्यूड मैं लिखना चाहूँ तो वो क्या लिख सकता हूँ, मैं इस मैग्नीट्यूड को लिख सकता हूँ क्यू, इस पे चार्ज, चार्ज कितना है इस पे बोलो, ई के इक्वल, ठीक है, charge E Q V, V क्या है, V D into B, B क्या है, मैग्नेटिक फील्ड। तो ये क्या है, इस पे, इस चार्ज पार्टिकल पे क्या है, इस चार्ज पार्टिकल पे क्या है, फोर्स है, ठीक है। अब एक बात ध्यान से समझो कि इसमें I current flow कर रहा है और इसका मैंने लेंथ मान लिया है, मान लीजिए डी एल, कितनी लेंथ मान ली है इसकी, इस वायर की लेंथ डी एल मान ली है, और मान लीजिए इसका क्रॉस सेक्शन एरिया इस वायर का मैंने ए मान लिया। ए क्या है, एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन, क्या है ये, A area of cross section, ठीक है। तो एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन कितना हो गया, तो एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन कितना हो गया हमारा A, A area of cross section मान लिया। तो हमने आपको एक चीज बताया था कि number of total number of charge particle एक वायर में जो होते हैं, total number of charge particle एक वायर में होते हैं, total number of charge particle अगर हमको निकालने हैं तो कैसे निकालते हैं, अगर डी एल लेंथ है, ए क्या है उसका क्रॉस सेक्शन एरिया, तो हमने एक टर्म डिफाइन की थी एन, एन डिफाइन की थी N, small N, small N क्या था, number of charge particles, number of charge particles या नंबर ऑफ चार्ज कैरियर्स, ये किया था ना, number of charge carriers या number of charge particles per unit volume, क्या बताया था, पर यूनिट वॉल्यूम, उस मटेरियल के पर यूनिट वॉल्यूम में कितने चार्ज पार्टिकल है, स्मॉल एन, ये हमने डिफाइन करवाया था। तो अगर नेट फोर्स बात की जाए तो सारे चार्ज पार्टिकल इधर चल रहे होंगे क्योंकि करंट इधर ही है, तो सब पे फोर्स ऊपर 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 लग रहा होगा, तो सारा फोर्स क्या हो जाएगा, ऐड कर देंगे। तो नेट फोर्स अगर बात करें एफ नेट, एफ नेट, तो सारे चार्ज पार्टिकल पे एफ नेट होगा, total number of charge particles वो कितने हैं, N multiply by A into D L, N multiply by volume, volume of this wire, तो ये क्या हो गया, total number of charge particles. और एक चार्ज पार्टिकल पे फोर्स कितना है, E into V D into B, ये है या नहीं। तो हम यहां से क्या लिख सकते हैं, N E A V D, N E A V D D L into B, ये है ना। और हमने आपको पढ़ा था करंट इलेक्ट्रिसिटी में कि आई जो होता है करंट, वो होता है आपका N E A V D, N E A B D. यहाँ पे एन क्या होता है, number of charge particles per unit volume in that particular material, and E is the charge, charge जो चार्ज हमारा फ्लो कर रहा है एक पॉजिट्रॉन पे चार्ज। ए क्या है, area of cross section, V D क्या है, ड्रिफ्ट वेलोसिटी जिससे चार्ज पार्टिकल मूव कर रहे हैं, ठीक है।
तो अब देख सकते हैं कि यहाँ पे अगर देखा तो ये तो हो गया करंट I, तो I D L into B, ये हो जाता है आपका एफ नेट। ये हमने अभी वेक्टर फॉर्म में नहीं निकाला है, वेक्टर फॉर्म में निकालेंगे अभी, ठीक है, वो बात नहीं है। खैर इससे पहले हमको एक चीज़ समझनी होगी और वो ये है, मैं आपको बता दूं कि सबसे इंपॉर्टेंट बात यहाँ पे जो मैं बताने वाला हूँ वो ये है कि जब ये चार्ज पार्टिकल है तो चार्ज पार्टिकल किसके अंदर है, वायर के अंदर है। चार्ज पार्टिकल वायर के अंदर है तो होता क्या है कि ये वायर की जो वायर की जो वॉल्स है ना, मतलब वायर की वायर से बाहर तो निकल नहीं सकते चार्ज पार्टिकल, ठीक है ना, ठीक है, वायर के अंदर ही दौड़ेंगे। अब उन पर फोर्स लगेगा तो वायर की ये मान लो वॉल्स पे ऐसे फोर्स लगा के घिसट के जाएंगे, समझ आ रही है, ऐसे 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 जाएंगे। तो जब फोर्स चार्ज पार्टिकल पे इधर लगेगा, इसका मतलब किस पे लगेगा, वायर पे इधर लगेगा, सिंपल सी बात है। तो यही फोर्स हो जाता है F net on the wire. बात समझ आ रही है, क्योंकि चार्ज पार्टिकल पे इधर सब पे फोर्स लगेगा तो यही फोर्स किस पे हो जाएगा आपका, F net on the wire. So that is very important part, आपको समझना पड़ेगा। इसको वेक्टर फॉर्म में और निकालने की कोशिश करेंगे। देखो लिखिए क्या है ये, बी वेक्टर, बी क्या है, magnetic field, and this is the wire, और वायर की लेंथ मैंने मान लिया है डी एल, और इसका डी एल वेक्टर इधर ले लिया है in the direction of current. Current की डी एल वेक्टर की डायरेक्शन क्या है, direction of direction of D L vector is in the is in the direction of current. It is very very important point, ठीक है, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है। अब मुझे क्या निकालना है, अब मुझे निकालना है force net on the wire. F net on the wire will be total number of charge particle in this wire, ठीक है, total number of charge particles, total number of charge particles multiply by force on one charge particle, ठीक है, total number of charge particle multiply by the force on one particle. हमें पता है कि वन पार्टिकल जो मूव कर रहा होगा वो इधर ही मूव कर रहा होगा, ठीक है। सिंपल सी बात है कि अगर इसका वायर का क्रॉस सेक्शन एरिया आपने ए ले लिया है और इसकी लेंथ कितनी है डी एल है, ये ए क्या है क्रॉस सेक्शन एरिया, तो हम सिंपल लिख सकते हैं, वो क्या लिख सकते हैं, total number of charge particle will be equal to N. N क्या है, small n is the charge particles per unit volume, ठीक है ना, या number of charge carriers per unit volume. तो N multiply by A into D L vector ठीक है ना। तो हमने क्या कर दिया, A into D L vector या डी एल लिख लो, अभी हमने ये वॉल्यूम लिख दिया A into D L, simple A into D L हमने ये लिख दिया, ठीक है। ये क्या है, number of charge particles. Multiply by क्या करूंगा मैं, force on one charge particle, force on one charge particle, force on one charge particle, force on one charge particle क्या लिखूंगा, हम पढ़ चुके हैं कि अगर चार्ज पार्टिकल क्यू है और किसी मैग्नेटिक फील्ड बी में वी रफ्तार से दौड़ रहा है तो उस पर फोर्स हमने पढ़ा है एफ एम, क्या पढ़ा है, Q V cross B vector, ठीक है। तो सिंपल ये फोर्स वेक्टर फॉर्म में लिख देंगे सिंपल। क्यू क्या है, चार्ज पार्टिकल, यहाँ पे चार्ज पार्टिकल का जो चार्ज है वो क्या है, ई है, और वेलोसिटी किसके इक्वल है, वी डी है वेक्टर के इक्वल है, ड्रिफ्ट वेलोसिटी के इक्वल, और क्रॉस क्या है, बी वेक्टर, ठीक है। तो ये हो गया। और यहां से देखो मुझे पता है कि डी एल और वी डी को देखें तो दोनों की डायरेक्शन सेम है या नहीं है, डी एल और वी डी की डायरेक्शन सेम है या नहीं है, क्योंकि डी एल की डायरेक्शन क्या है, in the direction of current ली है, और वी डी की डायरेक्शन भी क्या होती है, ड्रिफ्ट वेलोसिटी की डायरेक्शन भी क्या होती है, in the direction of current, ठीक है। तो हम क्या ले रहे हैं, डी एल और वी डी की डायरेक्शन सेम है तो हम क्या कर रहे हैं, मैग्नीट्यूड को यहां से यहां रिप्लेस कर रहे हैं बस। मैग्नीट्यूड को रिप्लेस करने में कोई प्रॉब्लम नहीं होती, देखो क्रॉस प्रोडक्ट है, कोई दिक्कत नहीं है। हम क्या कर रहे हैं बस देखो इसको क्या लिख सकते हैं, V D vector multiply by the V D की डायरेक्शन, ठीक है। बट we D की डायरेक्शन ही किसकी डायरेक्शन है, डी एल की डायरेक्शन, तो कोई टेंशन ही नहीं है। देखो हम ये लिख सकते हैं ना, direction of V D vector, direction of V D vector क्या हो जाएगी, वी डी की डायरेक्शन वी डी कैप हो जाएगी, और ये किसके इक्वल है, डी एल कैप के इक्वल, क्योंकि दोनों की डायरेक्शन क्या है, सेम है। किस डायरेक्शन में है ये, किस डायरेक्शन में है बोलो, करंट की डायरेक्शन में, ठीक है। तो हम सिंपल क्या कर रहे हैं कि हमको पता है कि अगर मुझे डी एल वेक्टर लिखना है तो डी एल वेक्टर क्या होगा, mod of D L vector multiply by D L cap, या फिर बोलूं तो D L multiply by D L cap, ठीक है। या फिर मैं इसे क्या लिख सकता हूं, डी एल कैप किसके इक्वल है, वी डी के, तो हम इसे लिख सकते हैं D L into V D cap, समझे। मतलब डी एल वेक्टर को मैं ये लिख सकता हूं, नहीं लिख सकता बोलो। और ये अगर लिख सकता हूं तो ध्यान से समझने की कोशिश करो। यहां से मैं अब देखो डी डी वी वेक्टर को क्या लिख, सॉरी we vector को क्या लिख सकता हूं, वी डी वेक्टर लिख सकता हूं मैं, V D vector V D cap multiply by V D का मैग्नीट्यूड, और वी डी कैप को क्या लिख सकता हूं मैं, डी एल कैप, क्योंकि दोनों की डायरेक्शन सेम है तो ये दोनों ही इक्वल चीज है। तो जब यहां पे मैंने वी डी वेक्टर को ये रिप्लेस किया तो देखो ध्यान से हम कह सकते हैं कि ये होगा N A D L. D L को मैंने क्या रिप्लेस रिप्लेस कर दिया, ये देखो डी एल को हमने डी एल को यहाँ पर डी एल रहने दो, ठीक है, और E into V D, V D vector को क्या रिप्लेस किया, D L cap into V D, मतलब V D into V D cap, और वी डी कैप को क्या रिप्लेस किया था हमने यहाँ पे डी एल कैप, तो यहाँ से कह सकते हैं इसे D L cap cross B vector, ये लिख दिया। तो यहाँ से देखो डी एल वेक्टर, डी एल के मैग्नीट्यूड और V D, V D को यहाँ ले आया, डी एल को यहाँ रख दिया, वी डी को यहाँ ले आया, डी एल को यहाँ रख दिया, तो D L into D L cap क्या हो जाएगी, डी एल वेक्टर। तो बेसिकली मैं कहना ये चाह रहा हूँ कि इसको जो मैं लिख सकता हूँ वो लिख सकता हूँ एन ई आ गया, ए आ गया और V D D L vector cross B vector, ये मैं यहां से लिख सकता हूं। और ये क्या है, ये है N E A V D current होता है, ये तो N E A V D current होता है, N E A V D ये होता है करंट। तो हम यहां से लिख सकते हैं ये I D L vector cross B vector. तो I D L vector cross B vector will be the force in vector form. ठीक है, तो लिखिए, मान लीजिए इधर क्या है आपका बी वेक्टर है, ठीक है, बी not दे रखा है, B naught B naught, if this is the wire, this is the wire which is making an angle of thirty seven degree and इसमें करंट I जा रहा है और इसकी जो लेंथ है आपकी वो दे रखी है आपको एल। ठीक है, तो इस पर क्या निकालना है, फोर्स निकालना है, तो निकालेंगे force on this wire, force on the wire. तो हमने जो फोर्स का फॉर्मूला पढ़ा है वो क्या पढ़ा है, वो पढ़ा है डी एल, छोटे से पीस डी एल की वजह से। तो यहां से देख सकते हैं कि फोर्स वेक्टर जो हमने पढ़ा है वो पढ़ा है I multiply by D L vector cross B vector. इसका अगर मैग्नीट्यूड की बात करूं तो मैग्नीट्यूड फोर्स का हो जाएगा <coughs> B I into D L sine theta, क्योंकि बी डी एल के बीच में एंगल कितना है, थीटा। ठीक है, अब सुनो मेरी बात कि हम कह सकते हैं कि अगर ये डी एल को हम एल भी रिप्लेस कर सकते हैं। देखो अगर देखो डी एल डी एल यहाँ पे देखो बड़ा लेंथ है तो ये डी एल की डायरेक्शन इसकी भी इसकी भी सबकी डी एल की डायरेक्शन क्या है, सेम है, सब डी एल की डायरेक्शन क्या है, सेम है। ठीक है, तो डायरेक्शन सेम है और सभी के साथ में, सभी छोटे छोटे डी एल के साथ में बी का एंगल क्या है, सेम है, वो क्या है थर्टी सेवन जैसे इस क्वेश्चन में। ठीक है, तो हम इसको फोर्स को अगर एक एल लेंथ का वायर है, क्या है, एक एल लेंथ का स्ट्रेट वायर है, ठीक है, force force on a straight wire of length L is equal to, हम इस फोर्स को फोर्स वेक्टर फॉर्म में क्या लिख सकते हैं, लिख सकते हैं I L vector cross B vector. क्यों हम ऐसा लिख रहे हैं? क्योंकि हमें पता है कि D L D L D L D L सभी की डी एल की डायरेक्शन क्या है, सेम है। तो D L D L D L D L add होके क्या बन जाएंगे, एल वेक्टर बन जाएंगे। तो हम यहाँ से ये भी बोल सकते हैं कि अगर मैग्नीट्यूड की बात की जाए तो हम बोल सकते हैं B I L sine theta, ठीक है। और यहाँ एंगल थीटा क्या है, एल वेक्टर और बी वेक्टर के बीच में एंगल, ठीक है। तो ऐसे हम निकाल सकते हैं। एंड डायरेक्शन की बात की जाए, direction of force will be in the direction of L vector cross B vector। तो L cross B की डायरेक्शन में क्या होगा, फोर्स होगा। L cross B की डायरेक्शन का मतलब राइट हैंड रूल यूज करेंगे, क्या यूज करेंगे, राइट हैंड रूल। और राइट हैंड रूल में क्या होगा, L cross B। तो अब इस पे अगर हमको फोर्स लिखना है तो हम क्या लिख सकते हैं, simply force will be equal to B I L. तो B कितना है, बी not, I current जा रहा है इसमें, L क्या है, लेंथ है, साइन थर्टी सेवन, तो ये हो जाएगा आपका three B naught I L upon five. अब अगर डायरेक्शन की बात करें तो this is the direction of L vector, और एल वेक्टर की डायरेक्शन हमने किधर बताई थी, करंट की डायरेक्शन में। तो एल क्रॉस बी करेंगे तो एल क्रॉस बी कहाँ आ रहा है फोर्स, अंदर की तरफ इस पर फोर्स आ रहा है, ठीक है। तो फोर्स की जो डायरेक्शन आ रही है वो किधर आ रही है, अंदर की तरफ। तो अंदर की तरफ इस पर फोर्स लग रहा है, क्यों, क्योंकि हम कह सकते हैं एल इधर है और क्रॉस बी हमने करा है, देखो L cross B, L cross B, तो thumb will give the direction of force on this wire, ठीक है। लिखिए जल्दी, ठीक है। एंड इसमें करंट जो फ्लो हो रहा है वो कितना, आई फ्लो हो रहा है, और यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड है। मैग्नेटिक फील्ड यहाँ पे भी सेम है, इस वायर के लिए भी सेम है, इस वायर के लिए भी सेम है, इस वायर के लिए भी सेम है। तो ये पूरा क्या है, एक वायर है जिसको क्या है, मोड़ दिया गया है। मतलब यहाँ पे मान लो इसकी, इसको एल वन वेक्टर बोला जा रहा है, इसको एल टू वेक्टर, इसको एल थ्री वेक्टर, और क्या है, मोड़ दिया गया है, ये मोड़ दिया गया है, ठीक है। और इसमें करंट क्या है, आई फ्लो हो रहा है, ठीक है। तो अब निकालना है फोर्स ऑन this wire. मान लीजिए इस पॉइंट को ए बोल दीजिए, इस पॉइंट को क्या बोल दीजिए, बी बोल दीजिए। तो ये ए बी वायर हो जाएगा, पूरा ए बी वायर, ठीक है ना। तो force on A B wire, force on wire, force on wire लिखो। तो फोर्स ऑन वायर लिखूंगा तो क्या लिखूंगा, देखो देखो इसकी इस टुकड़े पे फोर्स प्लस इस टुकड़े पे फोर्स प्लस इस टुकड़े पे फोर्स, नेट फोर्स निकालने के लिए क्या करूं, F net will be equal to, vector form में हम कह सकते हैं F one vector plus F two vector plus F three vector, ठीक है। हम एफ वन वेक्टर लिखेंगे तो क्या लिखेंगे, I current जा रहा है इसमें और लेंथ कितनी है इसकी, तो एल वन, तो L one vector cross B vector, B तो बी है ना यहाँ पे और बी के अंदर की तरफ है, ठीक है। प्लस हम क्या लिखेंगे, F two vector, F two vector force on this. देखो एफ वन वेक्टर क्या होगा, आई इधर है, आई इधर है, आई क्रॉस बी, मतलब sorry L cross B, L की डायरेक्शन में ही तो आई की डायरेक्शन में ही तो एल होता है, तो L cross B, L cross B, तो इसमें फोर्स जो है वो फोर्स किधर है, इधर है कहीं फोर्स, जो कि क्या है एफ वन वेक्टर। ऐसे ही एफ टू वेक्टर इस वाले पे L L two cross L two cross B, L two cross B, तो इधर हो गया एफ टू वेक्टर। इधर L three cross B, L three cross B, L three cross B किधर हो गया इधर, तो ये हो गया एफ थ्री वेक्टर, ठीक है। तो अब F three vector, F two vector बताइए, I L two vector cross B vector plus F three I L three vector plus cross B vector. तो यहां से देखिए मैं आई को तो कॉमन ले रहा हूं और यहां से बी को भी कॉमन में लिख रहा हूं, मतलब यहां से लिख रहा हूं L one plus L two plus L three vector, उसको ब्रैकेट में ले रहा हूं, यहां पे क्रॉस बी वेक्टर। ये चीज और ये चीज सेम ही तो है। देखो ये L one cross B plus L two cross B plus L three cross B, ये मैं कब कर पा रहा हूं ऐसा, जब मैं कह रहा हूं कि तीनों वायर के केस में, तीनों वायर्स के केस में, तीनों वायर्स के केस में बी क्या है, सेम है, मतलब बी यहां पे क्या है, यूनिफॉर्म, यूनिफॉर्म, मतलब यूनिफॉर्म क्या है, मैग्नेटिक फील्ड। यहां पे क्या है, uniform magnetic field. Uniform magnetic field के केस में ही मैं ऐसा लिख पा रहा हूं। यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड जब है तभी मैं ऐसा लिख पा रहा हूं, मतलब हर जगह पर, हर जगह पर मैग्नेटिक फील्ड क्या है, सेम है, जो यहां पे इस वायर के लिए वही यहां पे, वही यहां पे, ठीक है। This is only we can write this only just for uniform magnetic field, ठीक है। अब देखिए ये L one vector plus L two vector plus L three vector है क्या, आपको याद हो तो ये वेक्टर याद करो, आप क्या याद करो, वेक्टर। वेक्टर में हमें पता है इसमें क्या लग रहा है, बोलो, polygon law of vector addition याद हो तो शायद हम यही पढ़ते थे। L one vector plus L two vector plus L three vector क्या होता था, इसको इसे ज्वाइन कर दीजिए और इसको मान लीजिए आपने एल वेक्टर बोल दिया, तो हम एल वेक्टर को बोलते थे, हम एल वेक्टर को क्या बोलते थे हम, L one vector plus L two vector plus L three vector.
This is the polygon law of vector addition. मतलब हमने क्या किया, इन L one vector plus L two vector plus L three vector को किससे रिप्लेस कर दिया, इस एल वेक्टर से। और एल वेक्टर क्या है, इनिशियल पॉइंट से फाइनल पॉइंट को मिलाने वाला वेक्टर, ठीक है, इनिशियल पॉइंट से फाइनल पॉइंट को मिलाने वाला वेक्टर, जिसकी डायरेक्शन क्या है, इनिशियल पॉइंट से फाइनल पॉइंट की डायरेक्शन में। तो हम L one vector plus L two vector plus L three vector को क्या लिख सकते हैं, एल वेक्टर। तो यहां से लिख सकते हैं I L vector cross B vector. तो this is the force net vector on this wire. तो मेरा कहने का मतलब पता क्या है कि मैं अगर इस वायर को इस वायर को पूरे को, ये तीन वायर जो दे रखे हैं ना, इनको एक वायर से अगर रिप्लेस कर दूं, वो क्या है, वो वायर कौन सा होगा, इनके इनिशियल और फाइनल पॉइंट को मिलाने वाला। इनिशियल और फाइनल पॉइंट को मिलाने वाले एक वायर से रिप्लेस कर दूं, इनिशियल और फाइनल पॉइंट से मिलाने वाले एक वायर से रिप्लेस कर दूं, तो जो फोर्स इस वायर पे आएगा वही फोर्स इन पे आएगा। समझ आ रही है, वही फोर्स क्या आएगा, इन पे आएगा। समझ आ रही है, इन्हीं पे जो नेट फोर्स आएगा ना, net force on this wire, वही सेम फोर्स आएगा जो इस एल वेक्टर के फोर्स, एल वेक्टर के वायर पे आएगा। तो आपको सबसे पहले ऐसा कुछ क्वेश्चन आपको मिल जाए तो सबसे पहले इस चीज को सबको किससे रिप्लेस कर लो, एल वेक्टर से। इनिशियल और फाइनल पॉइंट जोड़ दो और क्या कर दो, इस वायर पे फोर्स निकाल दो। तो वही फोर्स किस पे होगा, ये फोर्स किस पे निकाला है हमने, ये फोर्स किस पे निकाला है, ये फोर्स ये तीनों पे निकाला है ना नेट फोर्स, और वही फोर्स किसके इक्वल आ रहा है, ये देखो। तो देखो कैसे क्वेश्चन आएंगे इस पे, देखो लिखिए, एक यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक मैग्नेटिक फील्ड दे रखा है, क्या दे रखा है, यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड। और यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड में क्या रखा है, एक वायर रखा है जिसका इनिशियल पॉइंट ए है, और ये वायर कुछ ऐसे है और इसका फाइनल पॉइंट ये है, समझे। ये वायर कुछ ऐसे रखा हुआ है जिसका हम कहें ये जो आपको दे रखा है इस पर करंट I जा रहा है और इस पॉइंट के कोऑर्डिनेट वन कॉमा टू है और इस पॉइंट के कोऑर्डिनेट है आपके टू कॉमा थ्री, ठीक है। और हमारा क्या है कि इसमें वायर में करंट ऐसे जा रहा है, ठीक है। और ये जो बी है वो क्या है, यूनिफॉर्म है, यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड है, मतलब इस जगह पे जितना मैग्नेटिक फील्ड है वो क्या है, इक्वल है। अब अगर मैंने पूछा कि इस ए बी वायर जिसका हमने डिजाइन हमको समझ में आ रहा है कि कैसा है, इस ए बी वायर पर नेट फोर्स चाहिए, क्या पूछा है इस पर कि find out net force on A B wire. A B wire पर क्या चाहिए, एफ नेट। तो हमने क्या सिखाया है कि जब भी कैसा भी वायर आ जाए तो इसको रिप्लेस किससे कर सकते हैं, ए बी को ज्वाइन कर दो, और ये क्या हो जाएगा वायर, और ये वायर पे क्या है, नेट फोर्स निकाल लो, वही फोर्स किस पे आएगा, इस पे। वो क्यों आ रहा है उसका भी एक थोड़ा सा एक्सप्लेनेशन देता हूं कि मान लीजिए ये डी ए वेक्टर होगा, मान लीजिए सॉरी यहाँ पे डी एल वेक्टर ये होगा, इस डी एल वेक्टर को अगर देखें तो इस पे फोर्स इधर लगेगा, ऐसे यहाँ पे डी एल वेक्टर इस पे फोर्स इधर लगेगा, ऐसे यहाँ पे डी एल वेक्टर इस पे फोर्स इधर लगेगा, ऐसे यहाँ पे डी एल वेक्टर इस पे फोर्स इधर लगेगा, ठीक है, ऐसे यहाँ पे डी एल वेक्टर इस पे फोर्स इधर लगेगा, ऐसे यहाँ पे डी एल वेक्टर इस पे फोर्स किधर लगेगा, इधर लगेगा, समझ आ रही है। <coughs> ऐसे यहाँ पे डी एल वेक्टर इस पे फोर्स किधर लगेगा, कि मान लीजिए इधर लगेगा, ठीक है। तो इन सब फोर्सेस को अगर जोड़ेंगे ना, सब फोर्सेस को अगर जोड़ेंगे, सब फोर्सेस को जोड़ेंगे तो क्या लिखेंगे हम, मान लीजिए ये D L vector D L one, D L two, D L three, D L four, D L five, D L six, D L seven, D L eight, ऐसे ऐसे बहुत सारे डी एल होंगे, बहुत सारे डी एल होंगे इस वायर में। अब बहुत सारे डी एल के लिए पहले तो देखिए करंट सब डी एल में सेम है, सेम है सब डी एल, जहां जिस मैग्नेटिक फील्ड में जो सारे डी एल रखे हुए हैं उनका मैग्नेटिक फील्ड भी क्या है, बी है, वो भी सेम है। अब अगर देखा जाए कि एक डी एल की वजह से, मान लो डी एल वन है ये, ये क्या है मान लीजिए डी एल वन, और ऐसे ये क्या है मान लीजिए डी एल टू, इस D L two D L one ऐसे क्या होंगे, बहुत सारे इन्फिनिट डी एल बनेंगे, क्योंकि सबकी डायरेक्शन अगर देखी जाए तो अलग अलग है, क्योंकि मैंने ऐसे टेढ़ा मेढ़ा वायर बना दिया, ठीक है। तो अगर देखा जाए इन पे फोर्स लिखा जाए, एक छोटा सा फोर्स डी एफ लिखा जाए, तो वो क्या लिखूंगा, तो वो लिखूंगा डी एफ वन लिखा जाए, डी एफ वन इस डी एल वन की जगह, तो क्या लिखूंगा मैं, D L one vector cross B vector. ऐसे ही मैं डी एल, ये वेक्टर फॉर्म, ऐसे ही मैं डी एफ टू लिखूं तो वो क्या लिखूंगा, I into D L two vector cross B vector. ऐसे ही बहुत लिखूंगा मैं, और इनको क्या करूंगा, ऐड करूंगा, तब मुझे एफ नेट मिलेगा। क्या मिलेगा मुझे, एफ नेट वेक्टर, और वो क्या मिलेगा, I D L one vector plus D L two vector plus D L three vector, ऐसे ही plus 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 cross B vector, cross B vector, ऐसा मिलेगा या नहीं मिलेगा। तो हम देख सकते हैं कि D L one plus D L two plus D L three plus D L four, ये D L D L D L D L D L D L सबका जो एडिशन होता है polygon law of vector addition से, वो क्या होता है, ये final initial point and final point को मिला दो, initial point and final point को मिला दो, तो ये वेक्टर जो आता है ना वही क्या होता है, इनका रिजल्टेंट होता है, समझे। तो इसलिए हम क्या कह रहे थे आपको कि इन सारे को, इस वायर सारे को हम क्या है, इस ब्लू वायर से रिप्लेस कर सकते हैं, और इस ब्लू वायर से जैसे ही हमने रिप्लेस कर दिया तो हम क्या निकाल सकते हैं, बोलो फोर्स ऑन this wire. मान लीजिए ये एल वेक्टर है, तो अगर मुझे एल वेक्टर लिखना है तो मैं लिख सकता हूं, देखो क्या लिख सकता हूं, two minus one I cap two minus one i cap मतलब वन आई कैप, ऐसे three minus one three minus two j cap plus i cap plus j cap. तो ये हमारा कोऑर्डिनेट मान लो दे रखे थे टू कॉमा थ्री और वन कॉमा टू, तो एल वेक्टर ऐसे आ गया और एल वेक्टर ऐसे आ गया, तो फोर्स वेक्टर के लिए क्या करेंगे, फोर्स नेट वेक्टर के लिए हम करेंगे I current into L vector cross B vector, ठीक है। तो ऐसे हम क्या निकाल सकते हैं आपका ये बी वेक्टर। मान लीजिए आपको बी वेक्टर जो दे रखा है, बी वेक्टर आपको कुछ दे रखा है, मान लो टू के कैप, ठीक है, माइनस टू के कैप, तो यहाँ पे रख के एल वेक्टर और बी वेक्टर निकाल सकते हो फोर्स वेक्टर, ठीक है। फोर्स वेक्टर देखो कैसे निकाला है, F equal to I current है और into L vector I cap plus j cap cross B vector, B vector is minus two k cap, तो it is minus two बाहर आ गया और आई बाहर है, आई क्रॉस के को हम लिख सकते हैं माइनस जे और जे क्रॉस के को लिख सकते हैं प्लस आई, तो यहाँ से आ गया two i i cap minus i cap plus j cap, तो ये हो गया फोर्स वेक्टर। इसका मैग्नीट्यूड की बात करें, एफ के मैग्नीट्यूड की, तो वो क्या हो जाएगा आपका two root two I, I क्या है करंट, ठीक है, ये मैग्नीट्यूड हो गया। वैसे भी ये वेक्टर फॉर्म में अगर नहीं निकालना है तो डायरेक्ट निकाल सकते थे। डायरेक्ट कैसे निकाल सकते थे कि हमें पता है कि एल वेक्टर इधर है और एल क्रॉस बी फोर्स किधर हो जाएगा, इधर हो जाएगा फोर्स, ये फोर्स की डायरेक्शन। और मैग्नीट्यूड की बात करूं तो वो क्या होता है B I L sine theta, और थीटा क्या है angle between L vector and B vector, जो कि नाइंटी दे रखा है, इसलिए इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी वन। तो बी कितना दे रखा है, बी का मैग्नीट्यूड टू और आई कितना है करंट इंटू एल कितना दे रखा है, एल है आप निकाल सकते हैं टू माइनस वन का square plus three minus two का स्क्वायर का स्क्वायर रूट, तो ये हो जाएगा रूट टू, ठीक है। तो यहाँ से भी टू रूट टू आई, ठीक है। तो ऐसे हम निकाल सकते हैं फोर्स, ठीक है। ये तो खैर समझाने के लिए एक थ्योरी था, ये कुछ क्वेश्चन नहीं था, तो इससे थ्योरी समझिए। लेकिन अब देखिए क्वेश्चन कितने आसान कितने आसानी से करेंगे, बिल्कुल समय भी नहीं लगेगा, एकदम एक मिनट में, एक सेकंड में। लिखिए, आर रेडियस का क्या है, एक वायर है जिसमें करंट कितना जा रहा है आई, ठीक है, इसमें करंट I जा रहा है, जिसकी रेडियस कितनी है आर है। ये क्या है सेमी सर्कल, ठीक है ना, हाफ सर्कल है ये, ठीक है, हाफ सर्कुलर वायर है, हाफ सेमी सर्कुलर वायर। तो सेमी सर्कुलर वायर, इस पर नेट फोर्स बताइए, एफ नेट, बोलो एफ नेट। तो सिंपल क्या, B I L sine theta, और इस वायर को हम किससे रिप्लेस कर सकते हैं बोलो, initial point and final point से रिप्लेस कर सकते हैं, मतलब यहां से यहां, ठीक है, इससे रिप्लेस कर सकते हैं। मतलब हम कहें कि इसको अगर मुझे रिप्लेस करना है इस वायर को तो किससे कर सकता हूँ। मान लीजिए ये पॉइंट ए, ये पॉइंट बी, तो ए पॉइंट और ये बी पॉइंट, इस ए और बी को मिला दीजिए और यहाँ पे एक टू are length का क्या है वायर है जिसमें करंट कितना आई जा रहा है, तो हम इसको इससे रिप्लेस कर सकते हैं। ठीक है, निकालिए फोर्स, एफ नेट हो जाएगा B magnetic field multiply by I multiply by length is two R sine theta, theta is angle between L vector, L vector इधर है और बी वेक्टर अंदर है तो नाइन्टी है, इसलिए ये वन हो जाएगा, तो हमारा आ जाएगा two B I R is the force net. और डायरेक्शन की बताओ, B sorry L cross B और एल वेक्टर क्या है इधर, एल क्रॉस बी करूंगा तो इस पर फोर्स आ जाएगा ऊपर, तो ये डायरेक्शन हो गई। ठीक है, लिखिए इसमें करंट कितना आई टू और इसकी लेंथ कितनी है एल, लेंथ का आई टू क्या जा रहा है इसमें करंट जा रहा है, सॉरी I to current जा रहा है और इसकी जो डिस्टेंस है वो कितनी है ए है। ठीक है, यहां से बताइए force on this wire, force on this wire, force on this wire कैसे निकालेंगे? फोर्स हमने पढ़ा है, वो पढ़ा है क्या बोलो, फोर्स वेक्टर क्या पढ़ा है, I L vector cross B vector, या मैग्नीट्यूड की बात करें फोर्स की तो वो क्या पढ़ा है B I L sine theta. ठीक है, B I L sine theta. अब ध्यान से समझने की कोशिश करो कि बी यहाँ पे क्या होगा। यहाँ देख सकते हैं कि इस वायर की वजह से ए डिस्टेंस पे हमको क्या लिखना है, बी लिखना है। तो हमने क्या लिखा था, इनफाइनाइट वायर की वजह से मैग्नेटिक फील्ड अगर हमें लिखना है, इनफाइनाइट वायर की वजह से क्या लिखना है, मैग्नेटिक फील्ड लिखना है। तो हमें पता है कि इस जगह पर ए डिस्टेंस पे वो हो जाएगा म्यू नॉट, इसकी वजह से करंट कितना I one upon two pi into length, length कितनी है ए। तो ये है यहाँ पे इस वायर पर, चाहे यहाँ देखो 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 चाहे यहाँ देखो, हर जगह मैग्नेटिक फील्ड यही है। क्यों? क्योंकि इस वायर से ए डिस्टेंस पे चाहे किधर भी ले लो यहाँ पर, ठीक है, मैग्नेटिक फील्ड यही रहेगा। तो हम कह सकते हैं कि यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड है पूरे वायर के लिए, यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड है तो हम सिंपल ये कह सकते हैं, ठीक है, एल के लिए यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड है जिसकी वैल्यू कितनी है इतनी, तो बी कितना है mu naught I one upon two pi A, ठीक है, टू पाई ए, ये तो हो गया बी और आई करंट इस वायर में, क्योंकि जिस वायर में हम फोर्स लेकर निकाल रहे हैं उसी वायर का तो करंट लेना पड़ेगा, तो वो क्या है आई टू, ठीक है, into length of this wire क्या है एल साइन थीटा, थीटा क्या है angle between L vector and B vector. और हमें पता है कि इस वायर की वजह से, इन्फिनिट वायर की वजह से यहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड जो है वो क्या है अंदर है। देखो थंब मैंने बताया था, इन्फिनिट वायर की वजह से अगर मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन निकालनी है तो थंब को कहाँ रखो, in the direction of current and palm will give the direction of Magnetic field at that particular point, ठीक है ना। तो डायरेक्शन क्या है, अंदर की तरफ, और डी एल वेक्टर किधर है, करंट की डायरेक्शन में, तो हम कह सकते हैं एंगल क्या है नाइन्टी है, तो साइन नाइन्टी कितना हो जाएगा वन, तो ये हो जाएगा फोर्स। तो अगर एक और चीज निकालना है कि force per unit length of this wire, इस वायर की फोर्स, ये तो एफ नेट हो गया ऑन this wire, क्या हो गया एफ नेट, ठीक है। अगर force per unit length on this wire अगर मैं निकालना चाहूँ तो वो क्या होगा, mu naught I one I two upon two pi A, ठीक है। ये क्या हो जाएगा आपका फोर्स हो जाएगा। आप एक बार बताओ ये फोर्स लगेगा किधर, लगेगा किधर ये फोर्स? अगर इस फोर्स को देखें तो वो एल क्रॉस बी की डायरेक्शन में लगेगा, बी अंदर है एल इधर है, तो एल क्रॉस बी इधर, तो मतलब ये फोर्स की जो डायरेक्शन हो जाएगी वो हो जाएगी इधर, मतलब ये वायर जो है वो इस वायर को क्या करेगा, अट्रैक्ट करेगा। तो force on two due to one क्या हो जाएगा इधर, ठीक है। लिखिए, this is the infinite wire and current is going I one, and this is another infinite wire, and in this wire also current is going I two and the same current is flowing, ठीक है। अगर मैं बात करूं force on two due to one और force on one due to two, तो इन दोनों फोर्सेस की अगर मैं बात करूं तो वो क्या होंगे, इनके बारे में हम डिटेल में जानने की कोशिश करते हैं। तो देखो ये क्या है, डी डिस्टेंस, ठीक है, इन दोनों के बीच में डिस्टेंस कितनी है, डी, ठीक है। एक चीज तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि अगर ये इन्फिनिट वायर है, ये इन्फिनिट वायर है, ठीक है, तो एक चीज मुझे पता है कि अगर इस पे फोर्स निकालूंगा तो इन्फिनिट वायर है, इसलिए जो फोर्स आएगा वो इन्फिनिट आएगा। तो इसलिए जब भी इन्फिनिट वायर पे जो फोर्स निकाला जाता है वो पर यूनिट लेंथ पे निकाला जाता है। क्या, पर यूनिट लेंथ पे। मान लीजिए इस वायर की एल लेंथ देख लो, मान लीजिए इस वायर की एल लेंथ, इस वायर की एल लेंथ पे मुझे फोर्स निकालना है इस वायर की वजह से। तो अब देखिए सबसे पहले मैं क्या कर रहा हूं, मैं सबसे पहले कर रहा हूं कि इस वायर की वजह से यहां पे मैग्नेटिक फील्ड, इस वायर की वजह से यहां पे मैग्नेटिक फील्ड, जो ये वायर रखा हुआ है जिस जगह पे जिसमें करंट I to flow कर रहा है, उस जगह पर इस वायर की वजह से मैग्नेटिक फील्ड कितना होगा, वो होगा बी वन, क्योंकि ये क्या है, magnetic field due to one, तो वो क्या होगा mu naught into I one upon two pi into D, simple, ठीक है। तो जो ये वायर जहां रखा हुआ है, ये जो वायर यहां पर रखा हुआ है, यहां पर मैग्नेटिक फील्ड, यहां पर मैग्नेटिक फील्ड कितना है, बी वन, और खुद की वजह से तो होगा नहीं मैग्नेटिक फील्ड, क्यों? क्योंकि खुद की लाइन में खुद के करंट की वजह से मैग्नेटिक फील्ड थोड़ा ही ना होता है, ये तो हमने प्रूव भी कर चुके हैं बायोट सावर्ट लॉ में, ठीक है। तो क्या होगा, यहाँ पे जो मैग्नेटिक फील्ड होगा वो बस इसी वायर की वजह से होगा, इस वायर की वजह से, समझ आ रही है, इसकी खुद की जगह पे खुद की वजह से नहीं होगा, समझ आ रही है, क्योंकि वहां पे हमें पता है कि डी एल वेक्टर और जो बायोट सावर्ट लॉ पढ़ा था हमने, आ, क्या पढ़ा था, mu naught I upon four pi into D L cross R upon R cube. उसमें हमें पता है कि डी एल क्रॉस are अगर इसके किसी भी पॉइंट पर एक पॉइंट ले लिया जाए तो उस पॉइंट पर इसकी खुद की वजह से मैग्नेटिक फील्ड क्या होगा, जीरो, क्योंकि डी एल क्रॉस are वहां पे क्या हो जाता है, जीरो। डी एल वेक्टर और आर वेक्टर के बीच में एंगल क्या हो जाता है, जीरो। ये मैंने बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया था बायट सावर्ट लॉ में, जब application of Biot Savart law मैंने शुरू किया था उसी वक्त, ठीक है। तो अब यहाँ पे जो मैग्नेटिक फील्ड होगा वो just because of this wire होगा, वो कितना होगा, ये हो जाएगा, सिंपल सी बात है, ठीक है। अब मुझे एक बात बताइए, इस वायर में मैग्नेटिक फील्ड कितना जा रहा, मैग्नेटिक फील्ड कितना है, इतना है। तो इस वायर पर अगर मैं फोर्स लिखना चाहूँ तो फोर्स क्या लिखूंगा, force on two due to one will be equal to, vector form में नहीं, पहले मैग्नीट्यूड लिख लेते हैं। बी हमें पता है B I L sine theta. देखो अगर मुझे ये भी पता है कि ये मैंने कब लिख पाया है, जब मुझे पता है कि इस वायर के हर एक पॉइंट पर, किसी भी पॉइंट पर देखो तो magnitude of magnetic field due to one will be equal, जो कि ये होगा। तो यहाँ पे हम कह सकते हैं बी क्या है, वन की वजह से जो बी वन है, तो बी वन क्या है, mu naught I one upon two pi D into, अगर मैं बात करूं इनटू एल, एल क्या है, मान लीजिए छोटा सा एक पीस ले लिया एल लेंथ का इस वायर का, तो मल्टीप्लाई बाय एल, ठीक है, और मल्टीप्लाई बाय करंट। ये तो क्या था आपका, ये तो ये बी वन है, ये बी वन है, ठीक है। ये एल लिख दिया हमने, ये आई, ये आई कौन सा, ये आई किस पे, टू का आई लिखेंगे क्योंकि टू पे फोर्स लिख रहे हैं, ठीक है ना, टू पे फोर्स लिख रहे हैं तो टू में जो आई फ्लो हो रहा होगा वही लिखूंगा, आई टू। साइन थीटा क्या है, angle between L vector and B vector. अब बताइए मुझे इस वायर की वजह से जो ये बी लिखा गया था यहाँ पे, इसकी डायरेक्शन क्या थी, अंदर की तरफ। कैसे, देखो देखो आई की डायरेक्शन में थंब रखा, stretch the finger toward the point where we need to find the magnetic field, ठीक है, and palm will give the direction of magnetic field. तो क्या हो गई यहाँ पे अंदर की तरफ, और एल वेक्टर किधर है, in the direction of current, ठीक है। तो हम कह सकते हैं एल और बी के बीच में एंगल नाइंटी है, तो साइन नाइंटी। तो यहाँ पे देखो फोर्स नेट की अगर बात करें टू पर, तो एल क्या है वायर की लेंथ, इन्फिनिट, तो फोर्स क्या हो जाएगा टू पर इन्फिनिट। इसलिए हम फोर्स की बात नहीं करते, नेट फोर्स की बात नहीं करते, किस फोर्स की बात करते हैं, force on two due to one per unit length. तो क्या होती है ये फोर्स पर यूनिट लेंथ, तो फोर्स पर यूनिट लेंथ आता है mu naught I one I two upon two pi into D. तो ये आता है आपका force per unit length. If I talk about the direction, तो डायरेक्शन किधर होगी ये बताइए मुझे। तो अगर मैं डायरेक्शन की बात करूं तो देखो यहाँ पे बी अंदर की तरफ है, ठीक है, और एल वेक्टर क्या है ऊपर की तरफ, देखो एल वेक्टर ऊपर की तरफ, तो L cross B, L cross B क्या आएगा इधर, तो मतलब ये डायरेक्शन जो फोर्स की आ रही है वो किधर आ रही है, इधर। तो ये कौन सा फोर्स है, force force on two due to one, force on two due to one किधर आ रहा है, इधर, अट्रैक्टिव इन नेचर, ठीक है ना। अब अगर मैं बात करूं force on one due to two, किसकी बात करूं मैं, force on one due to two, तो उसके लिए मैं लिखूंगा magnetic field into current into current in one I one multiply by L sine theta, ठीक है। अब मुझे बी लिखना है, तो बी यहां पे किसकी वजह से होगा, टू वाले वायर की वजह से, टू वाले वायर की वजह से होगा बी, तो इसलिए यहाँ पे जो बी लिखूंगा वो क्या लिखूंगा, B two I one L sine theta. इसकी भी हम क्या निकालेंगे, पर यूनिट लेंथ पे निकालेंगे, इसलिए मान लीजिए इसकी एल लेंथ ले लिया है, उसी पे हमको फोर्स निकालना है, ठीक है। तो अब पहले बी टू लिखते हैं, तो बी टू यहाँ पे क्या होगा बताओ, इस वायर की वजह से अगर देखा जाए तो यहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन किधर होगी, बाहर की तरफ, देखो करंट ऊपर बाहर की तरफ, तो यहाँ पे जो बी टू की डायरेक्शन जो होगी, बी टू की डायरेक्शन जो होगी वो क्या होगी, बाहर की तरफ बी टू की डायरेक्शन। और मैग्नीट्यूड की बात करूं तो वो होगा mu naught I two upon two pi d, क्या, mu naught I two upon two pi d. So this is the magnetic field due to wire two on this on this place, ठीक है ना। तो if I want to write F one two which will be equal to B two, B two is mu naught I two upon two pi d multiply by current I one multiply by length into sine ninety. Ninety क्यों? क्योंकि इसमें मैग्नेटिक फील्ड किधर है, बी टू ऊपर, और एल वेक्टर किधर है, इधर। तो हम कह सकते हैं L vector and B two vector के बीच में एंगल नाइंटी है, इसलिए नाइंटी। तो यहाँ पे भी फोर्स पर यूनिट लेंथ की बात करेंगे तो फोर्स पर यूनिट लेंथ कितना हो जाएगा, mu naught I one I two upon two pi d, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हैं जो फोर्स आ रहा है वो क्या है, फोर्स पर यूनिट लेंथ दोनों पे जो आ रहा है वो क्या आ रहा है, मैग्नीट्यूड दोनों का इक्वल है, ठीक है। और एक और चीज मैं अगर बात करूं, किस पर डायरेक्शन की बात करूं तो देखो बी टू क्या है ऊपर की तरफ और एल क्या है इसमें ऊपर की तरफ। देखो बी टू क्या है, प्लेन के outward, outward the plane, and this is L vector. तो if I talk about the L cross B, तो फोर्स इस पे जो आएगा वो किधर है, वो इधर है, और वो क्या है, एफ वन टू। तो हम कह सकते हैं फोर्स दोनों के मैग्नीट्यूड क्या है, सेम है, वो क्या है, mu naught I one I two upon two pi d. Standard है, इसे याद कर लीजिएगा, स्टैंडर्ड फॉर्मूला, ठीक है, mu naught I one I two upon two pi d. ये क्या होता है, force on force on attractive force, ठीक है ना। ये क्या होता है, अट्रैक्टिव फोर्स होता है, मतलब अट्रैक्टिव इन नेचर। देखो जब दोनों की डायरेक्शन ऑफ करंट क्या है, दोनों वायर्स में सेम डायरेक्शन में है, तो अट्रैक्टिव इन नेचर क्या है, फोर्स है, मतलब क्या है, दोनों वायर एक दूसरे को क्या करेंगे, अट्रैक्ट करेंगे। दोनों वायर एक दूसरे को अट्रैक्ट कितने फोर्स से करेंगे, mu naught I one I two upon two pi d, इतने फोर्स से दोनों एक दूसरे को अट्रैक्ट करेंगे। अब ऐसा होता क्यों है, मैं आपको बता दूं।
कि ये करंट अट्रैक्शन होता है, इस वजह से आपने बड़ी बड़ी इलेक्ट्रिसिटी की लाइंस देखी हो शायद, बड़ी बड़ी इलेक्ट्रिसिटी की लाइंस जो देखी हैं, जो बहुत एक सिटी से दूसरे सिटी तक जो लाइट आती है, current flow thermal power plant जो होता है उससे लाइट ट्रांसफ़र की जाती है शहरों में, अलग अलग शहरों में, ठीक है। तो वहाँ आप देख सकते हैं, जैसे कि कोटा में भी है थर्मल पावर प्लांट, ठीक है ना, तो वहाँ पे क्या, वहाँ से लाइट जाती है दूसरे शहरों में, ठीक है। तो हम एक चीज़ आपको बताना चाहते हैं, वो ये बताना चाहते हैं कि ये जो लाइट जाती है तो वायर्स लगे रहते हैं जिनके थ्रू क्या है, करंट फ्लो होता है। मतलब ये क्या है कि जैसे कि दो वायर्स हैं, इनमें क्या है, करंट फ्लो हो रहा है, ठीक है, सेम डायरेक्शन में। तो आपको शायद पता हो कि उन वायर्स में क्या लगा दिया जाता है, कुछ ऐसे रोकने के लिए कुछ लगा दिया जाता है, ऐसे एक इंसुलेटिंग वायर, एक इंसुलेटर लगा दिया जाता है दोनों को रोकने के लिए कि दोनों क्या ना कर जाएं, दोनों दोनों को रोकने के लिए कि दोनों पास पास ना आ जाएं, समझ आ रही। इनको दूर रखने के लिए, इन वायर्स को दूर रखने के लिए क्या है कि एक इंसुलेटिंग एक इंसुलेटिंग मटेरियल का क्या लगा दिया जाता है, ये मान सकते हैं वायर लगा दिया जाता है, जिससे कि ये दोनों वायर दूर रहें, ठीक है। इसका एक रीजन ये भी होता है इस इंसुलेटिंग वायर को बीच में लगाने का, या ये कह सकते हैं इंसुलेटिंग वायर को कि जिससे ये दूर रहें वायर। एक रीजन ये भी होता है कि अगर दोनों में सेम डायरेक्शन में करंट फ्लो होता है तो दोनों अट्रैक्ट होते हैं एक दूसरे की तरफ, और दोनों अट्रैक्ट होते हैं तो ये अट्रैक्शन दोनों एक दूसरे के पास ना आए, एक दूसरे से ना चिपकें, तो इसलिए ये क्या है, दोनों को रोकने के लिए ये क्या लगा दिया जाता है, एक कहेंगे रिस्ट्रिक्शन लगा दिया जाता है, जिससे कि एक दूसरे के पास ही वायर ना आ पाए, ठीक है। तो इस वजह से भी एक एक, एक मैं कह सकता हूँ कि एक बहुत बड़ा रीज़न होता है ये उन बड़ी बड़ी जो लाइंस होती हैं उनमें ये लगाने का, क्योंकि उनमें करंट सेम डायरेक्शन में होगा तो हम कह सकते हैं वो दोनों क्या करेंगे, अट्रैक्ट करेंगे, ठीक है। तो इस वजह से लिखिए ये दो क्या है, इन्फिनिट वायर है, और इन दोनों के बीच में भी डिस्टेंस कितनी है, स्मॉल डी है। इसमें करंट I one इधर जा रहा है और इसमें करंट I to जो है वो ऑपोजिट डायरेक्शन में जा रहा है। किस में जा रहा है, ऑपोजिट डायरेक्शन में, और वो जा रहा है आपका इस डायरेक्शन में, क्या है, आई टू जा रहा है। तो अब बताइए फोर्स के बारे में बताइए, फोर्स इन दोनों के बीच में अट्रैक्टिव फोर्स होगा या रिपल्सिव फोर्स होगा, ठीक है। जब हमें पता है कि जब दोनों में सेम डायरेक्शन में जब करंट जा रहा था तो अट्रैक्टिव इन नेचर फोर्स था, अब इनमें ऑपोजिट डायरेक्शन में जब फोर्स जाएगा तो क्या होगा। तो आप देख सकते हैं कि मैग्नीट्यूड अगर आप निकालना चाहते हो तो वो तो सेम ही आने वाला है। मैग्नीट्यूड क्या आने वाला है कि force on two due to one upon L should be equal to force on one due to two upon L, मतलब पर यूनिट लेंथ जो फोर्स आने वाला है वो तो सेम आने वाला है, वो क्या है, mu naught I one I two upon two pi into D, ठीक है। यही फोर्स आने वाला है, कैलकुलेट कर लीजिएगा। लेकिन डायरेक्शन के बारे में हम देखो क्या करेंगे, ध्यान से समझो कि इसकी वजह से यहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड किधर होगा, इसकी वजह से यहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड किधर होगा, अंदर की तरफ। यहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड अंदर की तरफ, इसका एल वेक्टर किधर होगा, इस वाले वायर का नीचे की तरफ। क्यों होगा एल वेक्टर नीचे की तरफ बोलो? क्योंकि आई की डायरेक्शन में ही तो एल वेक्टर होता है ना। तो एल वेक्टर नीचे की तरफ, एल वेक्टर क्या है, नीचे की तरफ, और मैग्नेटिक फील्ड यहाँ पे किधर है, अंदर की तरफ। तो जो फोर्स होगा इस पे वो इधर होगा, जो क्या है, force on two due to one, जो होगा वो क्या होगा, इधर होगा। बात समझ आई? और ऐसे ही यहाँ पे देखो, ये डायरेक्शन किसकी थी, बी वन की। अब ऐसे ही यहाँ पे देखो, यहाँ पे डायरेक्शन ऑफ बी टू क्या होगी, मतलब यहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड की इसकी वजह से डायरेक्शन क्या होगी, इस वायर की वजह से यहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन क्या होगी बोलो। इसमें करंट नीचे जा रहा है, देखो इसमें करंट नीचे जा रहा है, और यहाँ पे क्या चाहिए हमें, मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन, तो क्या होगी वो अंदर। तो यहाँ पे जो बी टू की डायरेक्शन है वो क्या है, अंदर ही है। और जब अंदर मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन है, और यहाँ पे देख सकते हैं कि ये एल वेक्टर की डायरेक्शन इधर है, क्योंकि इसके करंट की डायरेक्शन में ही एल वेक्टर की डायरेक्शन होगी। तो एल क्रॉस बी क्या है, फोर्स की डायरेक्शन, तो एल क्रॉस बी इस पर फोर्स की डायरेक्शन किधर आएगी, इधर। तो अब फोर्स क्या होगा, force on one due to two. तो यहाँ पे देख सकते हैं कि ये दोनों रिपल रिपेल करेंगे एक दूसरे को, तो हम यहाँ कह सकते हैं they will repel each other, sorry they will हाँ रिपेल ईच अदर। क्यों? क्योंकि इस पर फोर्स इधर लग रहा है, इस पर फोर्स इधर लग रहा है। तो जब जब दोनों में करंट की डायरेक्शन क्या है, ऑपोजिट है, then they will repel each other. If the direction of current is same then they will attract each other. So that is very important point. लिखिए।